नमस्कार दोस्तों जैश्री राम जैश्री श्याम दोस्तों आज ब्लॉग में हम बात कर रहे हैं हमारे सिवनी मालवा के सीता राम मंदिर राधा कृष्ण मंदिर आज ब्लॉग में मैं आपको शुर्वास सही दिर के बारे में बताऊंगा जैसा कि शाम हो गई है और मैं खासकर यहां की लाइटिंग बहुत भीज है बंदिर को काफी एच्छे से बनाया गया है और काफी महस्ते बनाया गया है और मैं आपको बंदिर प्रांगण में सारी ज प्रांगा वहां क्या क्या चीजे है सब चीजों का विस्तित रूद्ले करेंगे यह वीडियो में और आपने चैनल को विद्धा सब्सक्राइब ने किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लें और वेल आइकान प्रेस करना बिल्कुल ना मूले जैशी राओ तो कहीं आप देखिए हैं मंदिर में बढी आने क रास्ता है श्राइब एकशुआ सब प्रांग्रम पार्केंग के वहस्ता भी है मैने प्लिका नहीं पर प्र्सुए मदिर मंधिर सिवनिमाल इसन जिसका इंतजार सांए काशी समय से काम चलई रहाता है और यह है वो भब आकर्शक मंदिर देखें कितना भब और आकर्शक मंदिर है यह भब बम आकर्शक सीता राम मंदिर जैसे ही मंदिर के हम शुरुवात में आते हैं देखें कि आप बहुत ही प्यारा मंदिर नजर आ रहा है परिसर देखें आप कितना प्यारा एक दम भब माकर्शक मेरी काफी इक्षा थी कि हमें मंदिर में रात में जाना है, और मेरी आज एक्सा फूरी हुई, वह आपको दिखाऊंगा मंदिर पकूर अंदर से भी दिखाऊंगा वहाँ, मंदिर के अंदर कलक्रती है, करती हैं, वह भी मैं आपको दिखाऊंगा, ले का estarra2 नहीं यहां रात का समय है और लाइटिंग पर अच्छी मज़र आ रही है देखिए गर्मी और पानी का मज़़ा कि पिता जी को लेकर आओ में देखिए अब वीडियो में नजर आ रहा है पिता जी उनकी काफी इक्षा थी क्या मंदिर में कि रात में देखिए इसकी लाइटिंग के कारण खास का देखिए यही पास में यगशाला भी है कि भब्बिकार का में हुआ था सिवनी मालवा में ही यगशाला को मैं आपको पास से दिखाऊंगा कई जन्मों का फल मिलता है यग से यह देखिए आप अब्बे सीन मेला भी चल रहा है हरदोल बाबा का पास में कुछ अन्स कुछ मेले के भी आपको मैं इसी वीडियो में दिखाऊंगा जी यह दोस्तों यह सिवनी मालवा की आन बांग शान राम लाला विराजमान है अनलर मिलता है यह दोस्तों जी रह दोस्ते हैं कि दौार देखिए आप कितने शांदार भब और आकरशक दौार है जैश्री राम लिखा हुआ है कि जैसे ही हम मंदर में प्रवेश करते हैं देखिए बहुत ही भव्य और प्यारा नजरा नजर आ रहा है कि कारीगिरी आपको समझ में आएगी कि क्या कारीगिरी है कि आपको वीडियो में अराम लाला हमा जाना रहा है कि यह वाजू में बजरंग बली विराजमान है देखिए क्या सुन्दर थंदर आकरती हैं आप देखे मा दर्गा बरमे शरी मा बेश्णो देवी मा महे शरी देवी ब्रह्मानी देवी माता मराही देवी माता राज राजश्वरी माता मीनाक्षी देवी माता महिसासुर मर्दनी माता पारवद्धी और जैसे ही हम इस रेणी बागे बढ़ते हैं यहाँ पर आदी गुरु संकरचार स्री गरुडेव स्री महा विश्नु देखिये विश्नु जिसे इस नाग पर लेटे नजर आ है मैं जूम करके भी आपको दिखाऊंगा स्री अन्वान जी महाराज स्री पंडित बेनी मादाव सिवारी जी स्री कलकी अफ्तार स्री क्रश्न अफ्तार स्री राम अफ्तार स्री बलराम अफ्तार स्री परसुराम अफ्तार श्री बामन अप्तार, श्री नर्जिह अप्तार, श्री बराह अप्तार, श्री कुण अप्तार, मतस्य अप्तार और यही पास मगवान गड़ेश की प्रतिमा बहुत ही सुन्दर और मनमोहत प्रतिमा आकरशित करने वाली प्रतिमा यह यह आपको राधा कर्सूंदी नजर आएंगे कर दो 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 कर दो